केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी पिछले कई दिनों से महाराष्ट्र और हरियाणा के चुनावी कैंपेन पे हैं। इसी कैंपेन के दौरान हमने नितिन गडकरी से बात की। इस वक्त वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं चुनावी मुद्दे और कैंपेन के बारे में। नितिन जी, सबसे बड़ा मुद्दा क्या है कैंपेन के दौरान चुनाव में?
देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट मुद्दा यही है कि पिछले पाँच साल पहले लोगों ने जिस आशा अपेक्षा के साथ महाराष्ट्र और हरियाणा में हमको चुनकर दिया और लोकसभा में मोदी जी के नेतृत्व में देश में बहुमत दिया, उस पांच साल का उपयोग हमने जनता के विकास के लिए कैसा किया और इस परीक्षा में हमको कितने मार्क मिले, जनता कितने मार्क देती है, इसको तय करने वाला ये चुनाव है। और मैं ये विश्वास के साथ कहता हूं कि पिछले पचास साल में जितना काम नहीं हुआ उतना इस पांच साल में देवेंद्र जी के नेतृत्व में महाराष्ट्र में और मनोहर लाल जी के नेतृत्व में हरियाणा में और मोदी जी के नेतृत्व में देश में हुआ है। और उसी बात को लेकर जनता का पूरा समर्थन हमको अभी हासिल हुआ है और मेरा विश्वास है कि हम एक आज तक की सब मार्जिन के रिकॉर्ड तोड़कर अच्छे मार्जिन से चुनाव जीतेंगे।
लेकिन विपक्ष तो ये कह रहा है कि विकास की बात तो बीजेपी कर ही नहीं रही है, धारा 370 इंडिया पाकिस्तान की बात कर रही है।
देखो, सब जगह तो आप दिन भर मेरे साथ थे, हम तो विकास की बात कर रहे थे। और ये मैं भी मानता हूं कि जब तीन सौ सत्तर पैंतीस ए को कांग्रेस, राष्ट्रवादी कांग्रेस ने विरोध किया तो उसकी भी चर्चा होना स्वाभाविक है। और कोई ये चुनाव का मुद्दा तीन सौ सत्तर का नहीं है, मूल मुद्दा जो है इस राज्य में क्या काम हुआ है उसी के मुद्दे पर चुनाव लड़ रहे हैं और उसी के मुद्दे पर हम चुनाव जीतेंगे।
महाराष्ट्र में मैनिफेस्टो में ये कहा गया कि वीर Savarkar को भारत रत्न देंगे। ओवैसी और कांग्रेस ने उस पर सवाल उठाया कि वीर Savarkar का गांधी की हत्या में नाम आया था, उनके ऊपर सवाल उठे थे, तो इससे अच्छा तो आप गोडसे को दे दीजिए, ओवैसी ने कहा।
देखिए, इतनी गलत बात है कि ओवैसी को और कांग्रेस के नेताओं को इतिहास भी मालूम नहीं, केवल राजनीति के लिए उसका उपयोग कर रहे हैं। महात्मा गांधी के खून खटले में ये सिद्ध हुआ है कि Savarkar जी का कोई संबंध नहीं था, उनको निर्दोष छोड़ा गया। और इसके बाद भी ऐसे झूठे आरोप करना, मुझे लगता है कभी स्वातंत्र्यवीर Savarkar को जिन्होंने पढ़ा नहीं, उनको कभी सुना नहीं, उनकी कोई बात मालूम नहीं, ऐसे गैर जिम्मेदार लोग इस प्रकार की बातें कर सकते हैं। स्वातंत्र्यवीर Savarkar जी की माझी जन्मठेप करके किताब है, अगर आप पढ़ोगे तो आंखों में आंसू आएगा। इस देश के लिए उन्होंने उनके, उनके परिवार ने अपनी जान न्यौछावर कर दी, समर्पण कर दिया, बलिदान किया। अगर इस देश के स्वाधीनता के लिए अगर Savarkar जी ने बलिदान नहीं किया तो कोई किसी ने नहीं किया, ऐसा कहा जाएगा। Savarkar जी का बलिदान ये हमारे लिए प्रेरणा का स्रोत है और इसलिए वीर Savarkar जी को और महात्मा ज्योतिबा फुले को दोनों का भी बहुत बड़ा काम है। भारत रत्न देना चाहिए, इस बात की हम सिफारिश करेंगे। ये देवेंद्र फडणवीस जी ने कहा है, मुझे लगता है उसमें कोई गैर नहीं है। इसकी राजनीति नहीं करनी चाहिए। इस प्रकार की बातें करना यानी देशभक्त लोगों का, उनकी भावना का अपमान करना, ऐसा मुझे लगता है।
यहाँ पे जो आपकी एलाई है महाराष्ट्र में शिवसेना, वो इस बार एक सवाल उठा रही है कि क्योंकि उनके परिवार से पहली बार आदित्य ठाकरे चुनाव लड़ रहे हैं, शिवसेना ठाकरे के परिवार से कोई चुनाव नहीं लड़ा। उनका ये कहना है कि बराबर की हिस्सेदारी होनी चाहिए सत्ता में मुख्यमंत्री को लेकर के। आपको लगता है आदित्य ठाकरे को मुख्यमंत्री एक टर्म के लिए बनाया जाएगा, जो, जो छह, पांच साल का टेन्योर है उसमें से ढाई साल के लिए?
देखिए, ये तो बात है कि हम देवेंद्र फडणवीस जी के नेतृत्व में चुनाव लड़ रही है भाजपा शिवसेना, और देवेंद्र जी ही महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री होंगे और इसके बाद उप मुख्यमंत्री किसको बनाना नहीं बनाना ये मुख्यमंत्री जी का विशेष अधिकार है, उसमें वो निर्णय करेंगे।
क्योंकि ठाकरे परिवार से कभी कोई चुनाव नहीं लड़ा, इस बार आदित्य ठाकरे लड़े हैं, तो इनके चुनाव लड़ने को किस ढंग से देखते हैं? क्या अपनी दावेदारी को मजबूत करने के लिए महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री के लिए क्या उस दृष्टि से देखते हैं आप?
मुझे लगता है कि शिवसेना जो है उनका काम है अपने नेता को प्रोजेक्ट करना, हमारा काम है अपने नेता को प्रोजेक्ट करना। हम दोनों पार्टी जो है इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल पार्टी है। हिंदुत्व के विचार को लेकर इस देश की सबसे पुरानी हमारी अलायंस है। बाला साहब ठाकरे और प्रमोद महाजन जी के समय ये अलायंस हुई है और ये अलायंस आगे चलनी चाहिए। इसमें महाराष्ट्र का, मराठी मानुस का और सबका हित है और इसलिए ये अलायंस आगे चलेगी। और मुझे लगता है वो अलग पार्टी, हम अलग पार्टी, वो उनका काम वो कर रहे हैं, हमारा काम हम कर रहे हैं।
क्या चुनाव के बाद ऐसा सवाल उठ सकता है शिवसेना की तरफ से कि हमको भी मुख्यमंत्री पद दीजिए?
मुझे तो लगता नहीं ऐसा कोई सवाल आएगा।
नितिन जी, आपकी पार्टी के बड़े बड़े नेताओं को इस बार टिकट नहीं दिया गया, चाहे वो विनोद तावड़े हों, चाहे एकनाथ खड़से हों, तमाम लोगों को टिकट नहीं दिया। इसके पीछे क्या रणनीति थी?
देखिए, किसको टिकट देना और नहीं देना ये पार्लियामेंट्री बोर्ड का अधिकार है और पार्टी के सर्वोच्च नेता इसका निर्णय करते हैं। मुझे लगता है इसकी चर्चा पार्टी के डिसिप्लिन के रूप से पार्टी के प्लेटफॉर्म पर ही होती है। आखिर चुनाव आते हैं, कभी-कभी टिकट मिलता है, लोग बदलते हैं। लोकतंत्र में ये प्रक्रिया है, वो चलती रहती है।
ये चुनाव मोदी के नाम पर या स्टेट के परफॉर्मेंस के आधार पर?
नहीं, मोदी जी के नेतृत्व में तो चुनाव लड़ ही रहे हैं, पर ये विधानसभा का चुनाव होने के कारण महाराष्ट्र में पांच साल में देवेंद्र जी के नेतृत्व में सरकार ने काम क्या काम किया है, यही प्रमुख मुद्दा रहेगा। राष्ट्रीय प्रश्नों को भी चर्चा होगी और पांच साल का काम बहुत अच्छा है। देवेंद्र जी ने महाराष्ट्र की प्रगति और विकास में बहुत अच्छी तरह से कंट्रीब्यूट किया है और मेरा विश्वास है कि इसमें निश्चित रूप से हमारी जीत होगी।
एक सवाल बार बार ये उठता है कि देवेंद्र फडणवीस को चुनाव के बाद हटा दिया जाएगा। ये खुद देवेंद्र फडणवीस से भी सवाल पूछा जाता है और एक चर्चा ये चल रही है, क्या पार्टी आला कमान चुनाव के बाद देवेंद्र फडणवीस को हटाकर किसी और को यहाँ रखने वाली है?
देखिए, जहां तक उन्होंने अच्छा काम पांच साल में किया है, उनको हटाने का कोई सवाल नहीं उठता और मेरा पूरा विश्वास है कि पांच साल के बाद देवेंद्र फडणवीस ही महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री होंगे।
एक आखिरी सवाल नितिन जी, राम मंदिर मुद्दा भी आजकल गर्म है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई पूरी हो गई है और एक महीने में उम्मीद की जा रही है कि इस पे कोई ना कोई फैसला आएगा। किस ढंग से देखते हैं इस फैसले को, क्योंकि बीजेपी के कोर इशू रहा है, मेन एजेंडा में हमेशा से रहा है कि राम, भव्य राम मंदिर राम जन्म स्थान पे बनना चाहिए। अब आपका क्या कहना है जब सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई पूरी हो चुकी है और एक फैसला आने वाला?
देखिए, सबसे पहली बात है कि इलाहाबाद हाईकोर्ट के निर्णय के बाद ये साफ हुआ है कि जो विवादग्रस्त ढांचा और जगह है वो राम मंदिर था, राम जन्मस्थान था। और मैं उम्मीद करता हूं कि सुप्रीम कोर्ट हमारा इंडिपेंडेंट इम्पार्शियल फेयर है, जल्दी ही निर्णय आएगा। और ये विषय सबजुडिस है, इसमें ज़्यादा कमेंट्स करना उचित नहीं होगा। पर हमारी ये श्रद्धा है, हमारी इतिहास, संस्कृति और विरासत के प्रतीक प्रभु रामचंद्र है और उनके जन्मस्थान एक ही है और वही मंदिर बने, ये हमारी सबकी भारत की जनता की इच्छा है। और मुझे लगता है मुस्लिम समुदाय भी इसको सहयोग करेगा और हम सब लोग मिलकर सबके आशीर्वाद से एक भव्य राम मंदिर बनेगा। और निश्चित रूप से सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के बाद या उसके पहले आपस में बातचीत से भी मामला निपटाया जा सकता है। और मेरा विश्वास है कि इसका निर्णय जल्दी होगा और सुप्रीम कोर्ट ने जिस प्रकार से हियरिंग कम समय में समाप्त किया है तो जल्दी ही निर्णय आएगा। और निश्चित रूप से मेरी ये श्रद्धा है, मेरा ये विश्वास है कि राम जन्मस्थान पर भव्य राम मंदिर बनेगा।
धन्यवाद नितिन जी हमसे बात करें। कैमरामैन रितेश मिश्रा के साथ अशोक सिंघल, नागपुर, आज तक।